सिर्फ support और Resistance को समझ के ही आप दिन में बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं। कैसे, आइए एक एक मैं आपको एक एक उदाहरण के साथ में बताऊंगा, लाइव मार्केट में बताऊंगा। ये आज के थर्सडे का आज पूरा मार्केट चल रहा है, मार्केट अभी फिलहाल दौड़ रहा है। तो आज के दिन के हिसाब से भी अगर आप ट्रेड लेते हैं तो कैसे कैसे आप ट्रेड ले सकते हैं, Resistance कहाँ है, support कहाँ है, इस बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अगर देखा जाए तो यहाँ पर देखिए प्रीवियस डे का क्लोज है। आपको कभी भी एक तीन चीज़ों को नहीं भूलना चाहिए, प्रीवियस डे का हाई, प्रीवियस डे का लो और प्रीवियस डे का क्लोज। ये तीन चीज़ों को आपको बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए। इसको मैं कहता हूँ H C L. H C L आपको पता ही होगा, हाइड्रोक्लोराइड एसिड। तो इसको मैं कहता हूँ एच सी एल, जिससे आप बहुत शानदार तरीके से ट्रेड ले सकते हैं। वो कैसे? उदाहरण के तौर पे आज मार्क, कल का मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ था। अब शुरू कहाँ से हो रहा है? आज मार्केट लगभग यहाँ से शुरू हुआ, यहाँ से नीचे गिरा, यहाँ से नीचे गिरने के बाद वापस यहाँ तक जैसे ही पहुंचा, ध्यान दीजिए यहाँ से आप ध्यान देंगे तो आप सीखेंगे। यहाँ पे क्लोज हुआ था पिछले बार मार्केट, पिछले दिन, और मार्केट जब नीचे गिरा फिर ऊपर आया और यहाँ तक पहुंचा। यहाँ तक पहुंचने के बाद अब मार्केट के लिए ये जो पोर्शन है ना, ये लाइन बन गया, क्या बन गया? ये बन गया Resistance. और मार्केट जब यहाँ से अगर ऊपर चढ़ने लगेगा तो यहाँ से बहुत बड़ा मूव देगा। ये Resistance को जैसे ही यहाँ से ब्रेक किया तो देखिए मार्केट कितना शानदार यहाँ पे मूव दिया। लगभग यहाँ पे पूरे तरीके से देखेंगे तो लगभग 200 पॉइंट, 600, ये ये 600 का पॉइंट है, 600 से लेके पूरा 800 तक मार्केट पहुंचा था। तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान देंगे तो बहुत अच्छा मार्केट को आप समझ पाएंगे। अब आगे की बात करते हैं। मार्केट जब 750 तक पहुंचा था, ये 750 का आंकड़ा है। अब यहाँ पर जब पहुंचा है तो मार्केट यहाँ पे बार बार नीचे गिर रहा है और यहीं पे आ रहा है, यहीं पे एक मंजिल बना रहा है, अपना एक रेंज बना रहा है। तो ध्यान से आप देखेंगे तो ये 50 पॉइंट का रेंज है। कौन कौन सा? 41,750 से लेके 41,700, इस 50 पॉइंट के रेंज में ही मार्केट लगातार घूमता रहा। आप ध्यान दीजिए, इसने एक ऐसा बॉक्स टाइप बनाया, ये 50 नंबर का बॉक्स है, देखिए इसमें ही मार्केट घूम रहा है। उसके बाद क्या हुआ? ऐसे समय पे आप ट्रेड लेंगे क्या? नहीं, ऐसे समय पे आप ट्रेड नहीं लेंगे। अब मार्केट जब इस रेंज को, ये जो Resistance पे मार्केट पहुंचा हुआ था, इस Resistance को ब्रेक डाउन करके या तो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। ऐसे समय पे आप अगर एंट्री करेंगे तो आपका बिल्कुल फायदा होगा। तो फायदा कैसे होगा? देखिए ये 700 के क्रमांक है। 700 के बाद जैसे ये वाला रेड कैंडल बनता है, अगर आपने यहाँ पर ट्रेड ले लिया होता तो मार्केट आपको धीरे धीरे कम से कम यहाँ तक आराम से 600 तक, मतलब 700 से 600 तक आराम से आप पहुंच सकते थे, धीरे धीरे करके ही सही। लेकिन यहाँ पर पहुंचने के बाद भी मार्केट यहाँ से दूसरा एक रेंज बना रहा है।
तो इस तरीके से मार्केट पूरे दिन भर में एक एक रेंज बनाते रहता है और वो रेंज हमेशा कहाँ पर होता है, हमेशा या तो वो Resistance के पास होगा या सपोर्ट लेवल के पास होगा। Resistance मतलब मार्केट जब नीचे से ऊपर जाता है और ऊपर एक ऐसी जगह पे जाके अपने आप को रोकता है जहाँ पे मार्केट पहले भी भूतकाल में आके रुक चुका था, ऊपर से नीचे आके, तो इसको हम कहते हैं Resistance. मार्केट जब नीचे से ऊपर जाता है और एक ऐसे नंबर पे आके रुकता है और थोड़ी देर वहां पे ठहरता है, तो इसको हम कहते हैं Resistance. और इसी चीज़ को जब मार्केट नीचे से ऊपर गया, यहाँ पे ठहरा, यहाँ से फिर ऊपर गया, यहाँ पर ठहरा, यहाँ से वापस नीचे चला आया, नीचे आके वापस जहाँ पे उसने पहले Resistance बनाया था अब उसी पे आके वो ट्रेड करता है, थोड़ी देर रुकता है, तो इसको हम कहते हैं सपोर्ट लेवल। मतलब मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेता है, सपोर्ट लेके फिर ऊपर चला जाता है और कभी-कभार सपोर्ट लेके ऊपर नहीं जाता, नीचे चला आता है। तो जो पहले मार्केट के लिए Resistance बनाता वही मार्केट के लिए बाद में सपोर्ट लेवल बन जाता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान से अगर आप देखेंगे, रोज आपका ये होमवर्क हो जाना चाहिए प्रतिदिन का, तब जाके आप मार्केट से बहुत अच्छा खासा पैसा कमा पाएंगे। उदाहरण के तौर पे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मार्केट जब अब ये 600 के रेंज पे आया था और यहाँ पर एक हैमर कैंडल बनाया था, ये हैमर कैंडल बना, इस हैमर कैंडल को देख के आपको समझ में आना चाहिए कि मार्केट ने अपने सपोर्ट लेवल पे, नीचे सपोर्ट लेवल कौन सा है, 600 का है। 600 ही क्यों? क्योंकि मार्केट बार बार नीचे से ऊपर से लेके नीचे आके इसी रेंज पे टकरा रहा है, ये 600 का नंबर है, बार बार टकरा के यहीं पे वो कैंडल बना रहा है, मतलब मार्केट के लिए ये सपोर्ट लेवल हो गया। और इसी सपोर्ट लेवल के पास जब कोई शानदार कैंडल बनता है बुलिश वाला, ये बुलिश हैमर है, तो तुरंत आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि यहाँ से मार्केट 650 तक ही जाएगा। क्यों? क्योंकि बार बार मार्केट 600 से लेके 650 तक ही मार्केट अपना रेंज बना रहा है। तो शुरुआत का जो स्टेशन है वो होगा 50 पॉइंट का। हाँ, इसके ऊपर भी जा सकता है। आप यहाँ पे अगर होल्ड करेंगे थोड़ी देर, अब देखते हैं मार्केट ऊपर जाता है कि नहीं जाता है। अगर नहीं जाता तो आप यहाँ से स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। पर आपको ये अंदाज़ा तो हो जाता है कि मार्केट अपने आप को यहाँ पे आके एक बार रोकेगा ज़रूर 650 पे। तो जो थोड़ी देर पहले आपको सपोर्ट दिख रहा था अब वो हो गया है मार्केट के लिए Resistance. तो इस तरीके से आप बहुत आ बीच में मार्केट कहीं भी नहीं रुकेगा, इस बात को भी ध्यान से समझ लीजिए, मार्केट नहीं रुकेगा इस 50 पॉइंट के अंतर्गत। तो कम से कम अगर आप यहां से भी अगर ट्रेड ले लेते हैं तो 50 पॉइंट तो गारंटी के साथ आपको मिलेगा। इस बीच मार्केट रुकेगा ही नहीं, चाहे कितना भी तूफान आ जाए, कितना भी बाढ़ आ जाए, मार्केट ऊपर जाएगा ही जाएगा, कम से कम 50 पॉइंट तक। तो उसके बाद देखा जाएगा मार्केट में सेलिंग बढ़ता है कि बाइंग बढ़ता है, उसके हिसाब से वो अपने Resistance को ब्रेक करके या तो ऊपर जाएगा या कंसोलिडेट करेगा या वापस नीचे चला आएगा अपने 600 के लेवल पे। तो इन सब बातों को जब आप समझने लगते हैं तो आपके लिए ट्रेड लेना बहुत बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है।
और आप बहुत अच्छा रुपए हर रोज़ के बेसिस पे कमा सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।